नमस्कार दोस्तों आप सभी का जेके आईटे मंत्रा यूट्यूब चेनल में स्वागत है भाबा ओटमिक रिसर्च सेंटर की जो वेकेंसी आई थी एर्वेटेज नमर 032023 उसकी अपडेट जो सबसे बड़ी अपडेट थी जिसका हम इंतजार पिछले कई समय से कर रहे थे वो अब आचुकी है क्या थी आईटे की स्किल टेस्ट से समंदित अपडेट थी वो आचुकी है कमप्लीट इस पर चर्चा करेंगे कि क्या अपडेट है कब स्किल टेस्ट होना है चलिए शुरुआत करते हैं रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को सहीर जरूर करें यह अपडेट तो पहले से थी यनकी अभी एक कोल लगाई थी मैंने 2-4 दिन पहले आप सभी ने उसकी रिकोर्डिंग सुनी होगी वाइरल हो रहा है उस बच्चे ने लगाई थी तो उसमें कहरे हैं कि इस महीने के एंड में या फिर इस वीक में आपके अपडेट आ जाएगी तो अपडेट आ चुकी है मैंने उस रिकोर्डिंग वाला वीडियो नहीं बनाया मैंने चुचा क्यों आपको अपडेट दी जाए जब ऑफिशिल आईगी तब ही देंगे लेकिन उस मेम ने बता दिया था कि इस वीक के एंड तक अपडेट आने की चांस है तो देखे पहले आप बार्क की वेबसाइट ओपन कर लीजिए बार्क-online-exam.com तो यह वेबसाइट यह रही तीन यहां पर क्लिक करके वेबसाइट करके बताऊंगे आपको बार्क-online-exam.com आपको बार्क रिक्रुप्मेंट आप सर्च कर लेंजिए देखे यहां आ जाएगा नीचे बार्क-online-exam.com पहले से सर्च कर रहा है जैसी आप क्लिक करते हैं तो आपको तीन डोट पर क्लिक करके आप डेस्क्टोप खोलना चाहिए तो कर सकते हैं नेकिन यहां व्यू ओल पर करके यह नोटिफिकेशन आपको दिखाए देज़ेंगे आज की जो नोटिफिकेशन है वो यहां है 26 तारीक का 26 जुलाई का आपको केटिगरी 2 स्किल टेस्ट सेड्डूल इसे आप कर लेते हैं डाउनलोड जैसी हम इस पर क्लिक करेंगे तो यह हमारी पीडियो फॉर्मेट में ओपन हो गई यह फाइल उपर लिखा है भारत सरकार भाबा ओटोमिक रिसर्च सेंटर और एडवर्टीज नंबर 03223 बार्क सुचना कोसल परिक्षन यानिकी स्किल टेस्ट की अनूसूची अब देखे टीर 17 फिटर का 30 सितंबर से 30 सितंबर को रहेगा और 1 से 17 अक्टूबर तक रहेगा फिर टरंडर का दे रखा है टरंडर मसीनिस्ट का 18 से 26 सितंबर वेल्डर का 23 से 26 सितंबर फिटर में बच्चे ज़्यादा आए फिटर में क्या थी 700 के आसपा सेटे हैं और लगबग 2 गुणा बच्चे बुलाएं मेरा यही है आप देख सकते हैं यान कि मुझे यही लगता है कि दो गुणा बुलाएं और आप देख सकते हैं अपने अकुडिंग वेल्डर का 23 से 26 सितंबर है और मेकेनिक मसीन टूल का 27 सितंबर एक ही दिन होगा बहुत अच्छी सांदार बात है एक दिन में हो जाएगा इलेक्ट्रिशन सबसे जो ध्यान में रखी जाने वाली फीटर और इलेक्ट्रिशन है उसका देखे 18 सितंबर को है यान की 18 सितंबर को उसके बाद 22 अक्टूबर तक चलेगा इलेक्ट्रिशन का देखे 18 सितंबर से 22 अक्टूबर तक चलने वाला है सबसे ज़्यादा इसमें बच्चे हैं कितने हैं लगबग 1200 बच्चे स्किल टेस्ट के लिए इसमें बुलाए गई हैं यहनकी फीटर और इलेक्ट्रिशन में सबसे ज़्यादा है लगबग मुझे लगता है 4000 के आस्वास केंडिडेट है और यह पीडिफ आप टेलिग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं वरना मैंने बता दिया आप कैसे डाउनलोड करेंगी वहां से भी कर सकते हैं एलेक्ट्रोनिक मेकेनिक की 18 से आपके 27 सितंबर चलेगा और इंस्टुमेंट मेकेनिक 18 से 20 सितंबर ड्राफ्ट मेन मेकेनिक 18 से 26 और 27 सितंबर को चलेगा दो दिन और सिविल ड्राफ्ट मेन का एक दिन में हो जाएगा 25 सितंबर को ये जिनका एक दिन में हो रहा है न बहुत बढ़िया है इनके लिए बढ़ाई ये देख रहा है 23 और 24 सितंबर फिर मोटर वहन मेकेनिक 18-19 सितंबर और डीजल मेकेनिक 20 सितंबर को अब देखें नीचे क्या लिखा है कोसल परिक्षन का इस्थान यानकी कहा होगा तो लिखा है चेतरी कोसल विकास और उदमिता निर्दसायले महाराश्टर कोसल विकास उदम सीलता मंत्राले भार सरकार वी अन पूरव मार्ग चुन्ना भटी सायन इस्ट मूंबई और यह एड्रस दे रखा है और फिर दे रखा है इस टेप टूब में उन्नत परिक्ष्या सीबीटी में यानकी जो सीबीटी यह हुआ था आपका में अहरता प्राप्त करने वाली उमिद्वारों को अपना प्रवेश पत्र इस वेबसाइट से एक आठ यानकी एक अगस्त से ड काड आएगा आपको मेल आजएगा उपर हिंदी में लिखा हुआ था और यह नीचे इंग्लीश में लिखा हुआ है तो यह एकदम इसे आप पढ़ सकते हैं एक बार एड्रस इंग्लीश वाला पढ़ लेते हैं मुझे लगता है वेन्यू ऑफ स्किल टेस्ट में लिखा है आपके इंटरप्रशिप महराष्टर और मिनिस्ट्री ओफ स्किल टेस्ट होगा और यह कोई बड़ी बात नहीं है आपकी जो एड्मिट कार्ड आएगा उसमें आपका टाइम अलग से लिखा होगा क्योंकि यह तो पूरा लिखा है ना कि इलेक्रिशन का इतने दिन से इतन अगस्त से डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगी इनकी पांच दिन और वेट कर लिजिए उसके बाद एड मिट कार्ड और देखिए एक बार जनरली चेक कर लेते हैं कि आपका जो इसकिल टेस्ट है वो शुरू कब से हो रहा है न तो 20 सितंबर 19 और आपके सितंबर में कब से शुरू हो रहा है तो 23, 22, 18, 18, 18, 18 मुझे लग रहा है 18 सितंबर से शुरू हो रहा है न अठारा सितंबर से आपके शुरू हो रहा है इसकिल टेस्ट और चलेगा कब तक क्योंकि सबसे लोइस्ट डेट यहीं दिखाई दे रही है मुझे I think और इस से तो क क्या ही माने 18 सितंबर से आपके शुरू हो रहा है और चलेगा कब तक Highest आपकी October है 17 October दे रहा है ना सबस manufacture यह फिर इस्यादा जादा है बाइस October इस्यादा है ना तो 22 अक्टुम कर सकते हैं कोई बढ़ात ने है 17 सितंबर से लेके मुझे लगता है 17 सितंबर से लेके आपके 22 अक्टूबर तक स्किल टेस्ट चलेंगे यांकि लगभग एक महीने आपकी स्किल टेस्ट चलने वाले हैं तो ठीक है यह टाइम भी निकल जाएगा वक्त ही है तो गुजर जाएगा आप सब रिजल्ट का वेट कर रहे हैं मुझे लगता है यह स्किल टेस्ट बहुत लेट होगे हैं आपस्किल टेस्ट हो जाएगा और मुझे लगता है नौनबर में इनकी हमारी इस्किल टेस्ट साथ के टेगरिवन को जोइनिंग दे ौर उसके बाद दिसमबर में हमें फाइनली जोइनिंग दे तो बहुत अच्छा रहेगा और चलो देखते हैं क्या होता है रिक्वेस्ट है जो भी इलेक्टिशिन वाले और स्किल टेस्ट देने आप सब को जाना है तैयारी कर दीजिए तैयारी करने के लिए भी पूरा अगस्त और सितंबर का मैना ले दिया है यानकि लगबग डेड़ मैने का समय है आपके पास एक मैने और कुछ दिन 15-20 दिनों का तो आप इसमें अच्छे से तैयारी कर सकते हैं वो तो दन्यवाद आप सभी का और देखिए कोई और अपडेट हो तो वेबसाइट पर इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए पूरा आपके साथ सेयर करते है जो भी नई अपडेट आती है वो आपके साथ जल्द से जल्द शेयर करने की कोसिश करते हैं और जब तक कोई ओफिश्यल नहीं होता है न तब तक कुछ नहीं बनाते हैं वीडियो तो आप जरूर शेयर करें और केटेगरी वन का जो आपकी केटेगरी 2 प्लांड ओडेटर में आप वो तो